Hello guys, welcome to this session. देखिए आज का हमारा टॉपिक है सेल एंड टिश्यू, यानी कि कोशिका एंड ऊतक, मतलब कि कोशिका एवं ऊतक। तो हमारे जो आज की वीडियो का, आज के सेशन का जो टॉपिक है हमारा है सेल एंड टिश्यू, कोशिका एवं ऊतक। सो, इसका फर्स्ट क्वेश्चन है, which of the following statement in true with respect to animal cell and plant cell. जो हमारी एनिमल सेल होती है और प्लांट सेल होती है, पादप कोशिका और जंतु कोशिका जो होती है, तो उसके बारे में, उसके संदर्भ में निम्नलिखित कथन है। देखते हैं कि ये इस इनमें से कौन था, कौन सा कथन सत्य है। ए है mitochondria act as energy house only for animal cell, मतलब कि जो माइटोकॉन्ड्रिया होती है वो केवल जंतु कोशिकाओं के लिए ही ऊर्जा गृह के रूप में कार्य करती है। सेकंड बी है cell wall is characteristics of plant cell only, मतलब जो सेल वॉल होती है, कोशिका भित्ति होती है, वो पादप कोशिका की ही विशेषता करती है, विशेषता मतलब बताती है। थर्ड है in both the cells the plasma membrane is made up of carbohydrate, मतलब जो इसकी जो दोनों ही इन बोथ द सेल्स जो दोनों ही कोशिकाएं होती हैं उनमें प्लाज्मा झिल्ली कार्बोहाइड्रेट से बनी होती है। एंड लास्ट डी है lysosomes perform the function of protein synthesis for the cell, मतलब जो लाइसो लाइसोसोम है वो कोशिकाओं के लिए प्रोटीन संश्लेषण का कार्य करता है। तो इसमें से हमें देखना है कि कौन सा कथन हमारे यहाँ हमारा सत्य है। सो, हमारा ऑप्शन नंबर बी राइट है। Cell wall is characteristic of the plant cell only, मतलब कि ये क्या करती है कि कोशिका भित्ति जो होती है वो केवल पादप कोशिकाओं की ही विशेषता बताती है। तो इसमें क्या पूछा था कि जंतु कोशिका और पादप कोशिका, कोश, जंतु कोशिका और पादप कोशिका के संदर्भ में हमें क्या बताना था, ये जो कथन है इसमें से कौन सा सही है। तो इसमें कथन सही है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि कोशिका भित्ति केवल पादप कोशिका की ही विशेषता बताती है। तो इसकी इसका एक्सप्लेनेशन क्या है, इसकी व्याख्या, cell wall is found only in plant cell, जो सेल वॉल होती है वो केवल पादप कोशिकाओं में पाई जाती है, ठीक है। It is present as an outer covering around the plant cell, वो क्या होती है कि जो प्लांट सेल होती है वो कहाँ से कवर होती है, बाहर का जो उसका आवरण होता है वो उसके रूप में स्थित होती है, मतलब चारों तरफ से वो उससे कवर होती है। It is mainly compose of cellulose in green plants, वो क्या करती है हरे पौधों में वो मुख्य रूप से सेल्यूलोज की बनी होती है। उसकी जो ये प्लांट सेल है ये ये क्या होती है, सेल्यूलोज की बनी हुई होती है, ठीक है। और जंतु कोशिकाओं में कोशिका भित्ति का अभाव होता है, मतलब क्या है कि इसमें प्लांट सेल और एनिमल सेल में बहुत बड़ा डिफरेंट है कि जंतु कोशिका में, एनिमल सेल में जो सेल वॉल होती है, कोशिका भित्ति होती है, उसका सिर्फ अभाव होता है, लेकिन जो प्लांट सेल है उसमें कोशिका भित्ति पाई जाती है, ठीक है। और जो माइटोकॉन्ड्रिया होता है वह जंतु कोशिका एवं पादप कोशिका दोनों के लिए ही ऊर्जा गृह के रूप में कार्य करता है, इसलिए क्या है हमारा बी, हमारा ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट है, ठीक है। इसमें क्या होती है, ए ये आ, सेल मेम्ब्रेन, ठीक है, सेल मेम्ब्रेन इसमें, और एक सेल वॉल कोशिका भित्ति, इसमें सेल वॉल प्रेजेंट होती है, ठीक है। लेकिन इसमें जो एनिमल सेल है उसमें सेल वॉल एब्सेंट होती है, सेल वॉल उसमें नहीं होती। ये इसका बहुत मेन पॉइंट है, मतलब कि सेल वॉल किसमें होती है, प्लांट सेल में होती है, और एनिमल सेल में सेल वॉल एब्सेंट होती है। The plasma membrane is in both animal and plant cell is made up of protein and lipids. जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है, जंतु और पादप दोनों ही कोशिकाएं जो होती हैं उनमें प्लाज्मा झिल्ली क्या होती है, लिपिड से बनी होती है, ठीक है, प्रोटीन एंड लिपिड की बनी होती है। प्लाज्मा झिल्ली जो होती है वो काहे की होती है, लिपिड एंड प्रोटीन की बनी होती है। और कोशिकाएं जो होती है उनके लिए प्रोटीन का संश्लेषण कर, कार्य जो करती है, मतलब जो सेल होती है, सेल होती है तो उसमें जो सिंथेसाइज प्रोसेस होती है उसकी सिंथेसिस वो कहाँ कहाँ से होती है, हमारी एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से होती है और राइबोसोम से। ये दोनों क्या करते हैं, कोशिका के अंदर उनके प्रोटीन संश्लेषण का काम करते हैं, राइबोसोम्स एंड एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। ये राइबोसोम्स हैं, ये जो छोटे छोटे दिखाई दे रहे हैं आपको राइबोसोम्स है, ये ये राइबोसोम्स है, ठीक है, ये होते हैं। और एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होती है वो क्या करती है, हमारी कोशिकाओं में प्रोटीन संश्लेषण का कार्य करती है। और लाइसोसोम जो होता है वो कोशिका की आत्महत्या की थैली कहा जाता है। लाइसोसोम जो होता है वो कोशिका की क्या होती है, आत्महत्या की थैली बोलते हैं उसको। देखो ये न्यूक्लियस है, इसमें राइबोसोम्स ये दिखाई दे रहे हैं, जैसे पीछे भी आपने क्लियर देखी राइबोसोम्स है, ठीक है, छोटे छोटे स्ट्रक्चर है ना, ये राइबोसोम्स है। और ये लाइसोसोम्स है। लाइसोसोम जो बनते हैं वो गोल्जी गोल्जी बॉडी से बनते हैं, गोल्जी बॉडी के अलग होने के बाद उससे वो लाइसोसोम्स बनते हैं। ये पूरी लाइसोसोम की स्ट्रक्चर है, इसके अंदर मेम्ब्रेन होती है एक, और हाइड्रोलाइटिक एंजाइम होता है। लाइसोसोम के अंदर हाइड्रोलाइटिक एंजाइम पाया जाता है और एक मेम्ब्रेन इसकी जो बाहर वाली होती है, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन नंबर सेकंड है, consider the consider the following, मतलब इन पे हमें जो ये हमारे निम्नलिखित वाक्य दिए हुए हैं उन पे हमें क्या करना है, विचार करना है। तो फर्स्ट है अंतर्विष्ट विभोज्योतक, सेकंड पार्श्व विभोज्योतक अथवा कैम्बियन, इसको क्या बोलते हैं, कैम्बियन भी हम बोल सकते हैं। थर्ड है शीर्ष शीर्षस्थ विभोज्योतक मतलब apical meristem. Which of the above tissue, इनमें से हमें क्या करना है, जो टिश्यू होते हैं पौधों के ऊतक जो होते हैं उनके तनों की वृद्धि के लिए जिम्मेदार होते हैं। तो क्या होते हैं कि इन इन तीनों में से हमें बताना है कि जो प्लांट के अंदर वृद्धि होती है वो प्लांट बड़ा होता है तो वो किसके द्वारा होता है, इन तीनों में से हमें बताना है। तो हमारा जो प्लांट बड़ा होता है वो किसके द्वारा होता है, इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। The increase in the increase in the circumference of root of the stem is due to the lateral meristems. जो तने की जो परिधि होती है, ठीक है, या फिर उसकी जो जड़ होती है, रूट होती है, उसमें वृद्धि पार्श्व विभज्योतक के कारण होती है, ठीक है, पार्श्व विभज्योतक के कारण होती है सेकंड वाले के, ठीक है। और जो प्रहरों के शीर्षस्थ विभज्योतक जड़ों एवं तनों की वृद्धि वाले भाग में विद्यमान रहते हैं। जो प्रहरों है उसके शीर्षस्थ विभज्योतक जो होते हैं वह जड़ों एवं तनों की वृद्धि वाले स्थान में भाग में वो विद्यमान रहते हैं और वे उनकी लंबाई में वृद्धि करते हैं। शीर्षस्थ विभज्योतक क्या काम आते हैं, हम उसकी लंबाई में वृद्धि करते हैं। थर्ड है, ठीक है, सेकंड एंड थर्ड आ गया। और अंतर्विष्ट विभज्योतक क्या करते हैं, पत्तियों के आधार में टहनी के दोनों ओर उपस्थित होते हैं। अंतर्विष्ट विभज्योतक क्या करते हैं, पत्ती जो होती है पत्ती उनके आधार में दोनों तरफ वो उपस्थित रहते हैं। तो हमारा ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, endocytosis is related to which of the following. Endocytosis जो प्रोसेस होती है उसका संबंध निम्नलिखित में किससे होता है? ये ऑप्शन है, इनमें से किससे होता है? एंडोसाइटोसिस जो होता है ये एक पादप कोशिकाओं में होने वाला एक रोग होता है, या फिर किसी कोशिकाओं द्वारा अपशिष्ट उत्सर्जन की प्रक्रिया होती है, या फिर सी है it is the process of a cell taking its food and other substances from the external environment, मतलब कि जो किसी कोशिका में बाह्य वातावरण में बाह्य जो उसका वातावरण होता है उससे अपना भोजन बनाना या फिर अन्य पदार्थ ग्रहण करने की प्रक्रिया है। या ऑप्शन डी है this negatively affect the growth of plants, मतलब जो पौधे होते हैं उनमें वृद्धि जो होती है उनकी नकारात्मक रूप से प्रभावित होती है। तो इसमें से एंडोसाइटोसिस जो है वो कैसे होती है, मतलब कौन सी प्रोसेस है, इसमें जो एंडोसाइटोसिस है ऑप्शन नंबर सी राइट है। यह जो एंडोसाइटोसिस होती है वो किसी कोशिका के बाह्य पर्यावरण में अपना भोजन बनाना और अन्य पदार्थ ग्रहण करने की प्रक्रिया होती है। ये जो एक अमीबा है उसके अंदर ये प्रोसेस होती है, एंडोसाइटोसिस जो प्रोसेस होती है वो एक अमीबा के अंदर भी होती है, जैसा आपको यहाँ पे दिख रहा है। एक्सप्लेनेशन में देखिए, कोशिका जब होती, जो कोशिका होती है उसमें एक प्लाज्मा प्रेजेंट होता है, प्लाज्मा झिल्ली जो होती है प्रेजेंट होती है, और इस प्लाज्मा, ये प्लाज्मा झिल्ली क्या होती है, लचीली सी होती है, ठीक है। The plasma membrane present in the cell is flexible, वो क्या होती है, एक लचीली होती है, और इसका जो ये लचीलापन होता है, फ्लेक्सिबिलिटी होती है इसकी, तो वो किसी कोशिका के जो को, कोई भी कोशिका उसके बाहर के जो वातावरण होता है उससे अपना भोजन बनाती है। बाहर से हमें यहाँ से मिला भोजन, ये अमीबा है, ठीक है, अमीबा है, तो इस ये भोजन कहाँ से बनती है, बाहर के वातावरण से ग्रहण करती है कोई भी पदार्थ, उससे क्या करती है, अपना भोजन बनाती है। तो इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, एंडोसाइटोसिस बोलते हैं। ये प्रोसेस हमारी क्या कहलाती है, एंडोसाइटोसिस बोल कहलाती है। This process called endocytosis. और अमीबा जो होती है अपने भोजन की इसी प्रक्रिया द्वारा प्राप्त करती है, उसका जो भोजन होता है वो अपने भोजन को इसी तरीके से प्राप्त करती है। मतलब अमीबा है, जब हमारी कोई भी सेल्स होती है, उस कोई भी सेल्स होती है उस सेल के अंदर एक न्यूक्लियस तो जरूर होता है, ठीक है। तो ये अमीबा का न्यूक्लियस है, ये साइटोप्लाज्म है जिसके अंदर द्रव्य है वो साइटोप्लाज्म, ये लाइसोसोम्स हैं। लेकिन जब ये कहीं से बाहर से बनाती है अपना भोजन तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है इसकी, है इनके द्वारा ये इसको क्या करती है, ये लचीली होती है बहुत ज़्यादा, फिर इसको क्या करती है कि बाहर वाला जो फूड पार्टिकल होता है उसको अपने में ग्रहण करना करती है। तो इसमें इन्होंने अमीबा ने ग्रहण किया, फिर उसके बाद ये अंदर लिया, fusion of lysosome with food vacuole, इसको अंदर ले लिया, ठीक है, फूड वैक्यूल को अंदर ले लिया। फिर अमीबा ने क्या किया, उसको डाइजेस्ट कर लिया, फूड जो पार्टिकल था, फूड पार्टिकल था उसको उसने डाइजेस्ट कर लिया, ठीक है। तो ये हमारी जो प्रोसेस होती है सारी जो अमीबा में हो रखी है इसमें, तो ये क्या होती है, हमारी एंडोसाइटोसिस प्रोसेस होती है। यानी कि कोई भी कोशिका जिसमें उपस्थित प्लाज्मा झिल्ली होती है, वो प्लाज्मा झिल्ली क्या होती है, लचीला होती है, लचीली होती है, और वो लचीलेपन के कारण क्या करती है, बाहर वाला जो फूड पार्टिकल्स होता है अपने बाहर वाला, उसको ग्रहण करती है। तो ये प्रक्रिया हमारी क्या करे, उसको ग्रहण करके डाइजेस्ट करती है, उसकी प्रोसेस चलती रहती है। तो ये प्रोसेस जो हमारी होती है वो क्या कहलाती है, हमारी एंडोसाइटोसिस कहलाती है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर है, with reference to the cell consider the following statements. मतलब जो ये सारे ये हमारे स्टेटमेंट्स दिए हुए हैं उनको हमें कंसाइड करना है। तो कोशिका में उपस्थित प्लाज्मा झिल्ली जो होती है वर्णात्मक पारगम्य होती है, ठीक है। सेकंड है, कोशिका में जल और गैसों का आवागमन होता है और विष परासरण के माध्यम से होता है। मतलब जो आवागमन होता है उसमें आना जाना होता है जल और गैसों को कोशिकाओं में, वो किसके द्वारा होता है, विसरण और परासरण के द्वारा होता है। तो इसमें से देखना है हमें कौन सा हमारा स्टेटमेंट राइट है, ठीक है, करेक्ट है। तो हमारा जो फर्स्ट और सेकंड दोनों करेक्ट है, क्योंकि कोशिका में जब एक प्लाज्मा झिल्ली उपस्थित होती है वो तो क्या करती है, वो उसके अंदर वो वर्णात्मक पारगम्य होती है, मतलब सिलेक्टिवली परमेबल होती है। ठीक है, जो मतलब कोशिका में उपस्थित प्लाज्मा झिल्ली होती है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो होती है वो सिलेक्टिवली पेरीमेबल होती है। और कोशिका में जल और गैसों का जो आवागमन होता है, मतलब कि जल और गैसों का जो आना जाना होता है वो विसरण और परासरण के माध्यम से ही होता है। तो हमारा जो करेक्ट है ऑप्शन नंबर सी है। इसका explanation, both the above statement are correct, दोनों स्टेटमेंट क्या होता है हमारे, क्या है हमारे करेक्ट है। ठीक है, plasma membrane is also called selectively permeable membrane. ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो है वो हमारी क्या होती है, पारगम्य झिल्ली भी कहते हैं इसको, because it allows some substance in और out and also prevents the movement of some other substances. तो ये क्या करती है कि उसकी जो अंदर ये प्लाज्मा झिल्ली जो होती है वो हमारी पारगम्य झिल्ली भी कह, इसको हम कहते हैं, क्यों? क्योंकि ये एक कुछ पदार्थों को, सम सब्सटेंस को अंदर अंदर या बाहर आने जाने देती है। ठीक है, तो इससे कुछ अन्य पदार्थ को गति करने से रोकती भी है, मतलब कुछ को बाहर आने जाने देती है और कुछ को गति करने से रोकती भी है। देखिए मेम्ब्रेन चैनल ये है, ठीक है, तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन ये है। तो ये क्या करती है, कुछ पदार्थों को अपने अंदर आने जाने देती है और कुछ को वो रोक भी लेती है। तो इसलिए फर्स्ट वाला क्या बोला गया कि सेकंड वाला क्या बोला है, कोशिका में जल और गैसों का आवागमन होता है, तो इसलिए हमारा ऑप्शन नंबर सी सही है, फर्स्ट और सेकंड दोनों सही है। The exchange of gases and water in the cells, cell के अंदर जो गैसों को और पानी का जो आदान प्रदान होता है वो पोषण पोषण ग्रहण करना होता है। जो न्यूट्रिशन को हम ग्रहण करते हैं उस वो पोषण ग्रहण करना होता है। और कोशिकाओं से जो अलग अलग अणुओं का अंदर बाहर आना जाना तो वो सब विसरण के माध्यम से होता है। मतलब जल और गैसों का जो आना जाना होता है वो पोषण के द्वारा होता है, और जो उसके अंदर अणु जो होते हैं उनका आना जाना जो होता है वो एक विसरण के द्वारा होता है। ठीक है, एक पोषण के द्वारा तो होता है जल का आना जाना और गैसों का, ठीक है, और एक विसरण के द्वारा होता है अणुओं का आना जाना होता है एक विसरण के द्वारा। तो ये जो जल होता है तो जल भी विसरण के नियमों के अनुकूल ही व्यवहार करता है। जो जैसा व्यवहार जल करता है विसरण के नियमों के अनुकूल, मतलब विसरण में जो होता है अणुओं का आना जाना होता है, जल में जो जल का जो होता है वो पोषण के द्वारा आना जाना होता है। तो इस प्रकार के अणुओं की जो झिल्ली होती है उसके आर पार आवागमन परासरण कहलाता है। ऐसी झिल्ली जो होती है जिसके द्वारा जिसमें गैसों का जल का आवागमन होता है फिर अणुओं का होता है, वो क्या कहलाती है, हमारी परासरण कहलाती है। तो परासरण जो होती है और विसरण की एक विशिष्ट विधि है। वह विधि क्या है कि एक कोशिकीय अलवणीय जल, जो एक कोशिकीय अलवणीय जलीय जीव होता है और अधिकांश पादप कोशिकाएं द्वारा परासरण जल ग्रहण करते हैं। तो पौधों के जो मूल द्वार होते हैं ना, उनको जल का अवशोषण परासरण का एक उदाहरण है। जो पौधे के मूल द्वार होते हैं, जो पौधे की जड़ें होती है, तो वो क्या करते हैं, जल का जल को अवशोषित करती हैं। तो वो किसका एग्जाम्पल है, परासरण का एक एग्जाम्पल है। तो हमारा क्या है, सेकंड कथन हमारा कौन सा सही है, सेकंड सही है।
ठीक है, तो ये जो क्रिया होती है जल परासरण और अवसरण की, ये क्या विसरण की, तो ये क्या कहते हैं, जल की प्रक्रिया, जल ग्रहण की प्रक्रिया होती है जो जीवित और मृत दोनों कोशिकाओं में पूरी हो जाती है। जो डेड सेल्स होती हैं उनमें भी ये पूरी प्रोसेस चलती रहती है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, कोशिकाओं में पाए जाने वाले क्रोमोसोम जो होते हैं उनके उनके संदर्भ में ये कथन सही है, मतलब कि इनमें से कौन सा सही नहीं है। ठीक है, कौन सा कथन इसमें से सही नहीं है, यानी कि कोशिकाओं में जो पाए जाने वाले क्रोमोसोम होते हैं उनके संदर्भ में ये कथन इनमें से कौन सा सही नहीं है। ए है they are present in the nucleus of the cell, ये कोशिकाओं के केंद्रक में उपस्थित होते हैं। B this DNA and are made up of protein, ये भी सही है, डीएनए जो होता है वो एक प्रोटीन से बना हुआ होता है। These are responsible for the genetic properties, उसकी जो ये जो आनुवांशिक गुण होते हैं उनके लिए उत्तरदायी होते हैं। और डी है normally 24 pairs of chromosomes are found in humans, humans के अंदर सामान्य कितने क्रोमोसोम्स होते हैं, 24 पेयर्स, 24 जोड़े, 24 जोड़े होते हैं। ये रॉन्ग है, ये सही नहीं है, क्योंकि सामान्य जो क्रोमोसोम्स के जोड़े होते हैं वो 23 होते हैं। तो हमारा कौन सा ऑप्शन नंबर डी करेक्ट नहीं है। ठीक है, तो एक्सप्लेनेशन इसकी व्याख्या देखते हैं कि कोशिकाओं में जो कोशिकाएं में केंद्रक होते हैं वो कोशिकाओं में उपस्थित होते हैं। ठीक है, तो हमारा फर्स्ट वाला सही है, जिसके चारों ओर केंद्रक झिल्ली होती है, केंद्रक झिल्ली होती है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होती है। ठीक है, जो हमारे केंद्रक होते हैं वो हर कोशिका में उपस्थित होते हैं और उसके अंदर उसके चारों तरफ हमारी क्या होती है, केंद्रक झिल्ली होती है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होती है। और जो क्रोमोसोम होते हैं वो भी केंद्रक में उपस्थित होते हैं, केंद्रक में प्रेजेंट होते हैं। Chromosome are located in the nucleus. जो कोशिका विभाजन के समय जो हमारा कोशिका जो डिवीजन होता है, हमारा सेल डिवीजन जो होता है, उसके समय क्या करते हैं, रोड शेप दिखाई देते हैं। सेल डिवीजन के समय क्या करते हैं हमें, ड्यूरिंग सेल डिवीजन के समय में रोड शेप दिखाई देते हैं। तो क्रोमोसोम में आनुवांशिक गुण होते हैं, जेनेटिक, ठीक है, आनुवांशिक गुण होते हैं उसके अंदर। क्रोमोसोम के अंदर क्या होता है, जेनेटिक प्रॉपर्टीज होती है, आनुवांशिक गुण होते हैं उसके अंदर। That the passes on from parent to next child, वो क्या करते हैं, आनुवांशिक गुण का मतलब क्या होता है कि जो हमारे वांशिक चल रहे हैं, मतलब आ, आने वाले जो संतति होती है उनमें वो क्या करते हैं, प्रेजेंट होते हैं, जो माता पिता से अगली संतति में स्थानांतरित हो जाते हैं। आनुवांशिक गुण वे होते हैं जो पीढ़ी दर पीढ़ी चलते रहते हैं। ठीक है, आनुवांशिक गुण कौन से होते हैं, पीढ़ी से पीढ़ी तक चलने वाले जो गुण होते हैं वो क्या होते हैं, हमारे आनुवांशिक गुण होते हैं। तो हमारा कौन सा सही है, ऑप्शन नंबर ए।
ठीक है, क्रोमोसोम जो होता है वो डीएनए और प्रोटीन के बने होते हैं, ये भी सही है। डीएनए में एक अणु होता है जो अणु कोशिका के निर्माण तथा संगठन की सभी आवश्यक सूचनाएं होती हैं। डीएनए में क्या होता है, कोशिका के जो कोशिका का जो निर्माण होता है और उसका जो संगठन होता है उसकी सारी सूचनाएं उसमें होती है। और डीएनए की जो क्रिया होती है उसके खंड को जीन कहते हैं। डीएनए की जो क्रिया होती है उसके खंड को क्या बोलते हैं हम लोग, जीन बोलते हैं। ये जीन है, डीएनए का ये एक खंड है, इसको क्या बोलते हैं, जीन बोलते हैं। ये खंड है, डीएनए की जो प्रोसेस चलती है उसमें एक खंड होते हैं, तो उसके खंड को हम जीन बोलते हैं। तो हमारा क्या कथन बी सही है, ठीक है, ए भी सही है, बी भी सही है। और नेक्स्ट है हमारा, जब कोशिका अलग अलग होती है, विभाजित नहीं हो रही होती है, तो उस टाइम हमें क्या होता है, डीक्रोमेटिन पदार्थ के रूप में डीएनए विद्यमान रहता है। डीक्रोमेटिन पदार्थ ये एक डीक्रोमेटिन मटेरियल है। तो ये क्या होता है हमारा डीएनए में क्या होता है, प्रेजेंट रहता है। जब हमारी कोशिका विभाजित नहीं होती, कोशिका डिवाइडिंग नहीं होती, डिवाइड डिवाइड नहीं होती, तो वो क्या रहता है उसके उसमें उस समय क्या होता है, डीक्रोमेटिन पदार्थ होता है, ठीक है। और ये क्रोमेटिन पदार्थ धागे की तरह की संरचना का एक जाल पिंड होता है। ये दिखाई दे रहा है ना स्ट्रक्चर में, क्या है हमारा डिक्रोमेटिन पदार्थ है जो एक धागे की तरह दिखाई देता है। और इस पदार्थ में क्या होता है, डिक्रो मतलब जब कोशिका विभाजित नहीं होती तो हमारा ये प्रेजेंट रहता है डिक्रोमेटिन पदार्थ, ये धागे की तरह दिखाई देता है। और जब कभी भी कोशिका विभाजित नहीं होती तो तब क्रोमोसोम में संगठित हो जाता है, मतलब क्रोमोसोम में इकट्ठा हो जाता है। ये क्रोमोसोम है, ठीक है, इसमें क्या होता है, ये इकट्ठा हो जाता है। और इसलिए हमारा क्या सी कथन सही है, मतलब कि सी ऑप्शन जो है वो भी सही है। तो मनुष्य में सामान्यतः तेईस जोड़ी जो हमारे ट्वेंटी थ्री पेयर्स होते हैं क्रोमोसोम के, वो पाए जाते हैं। तो इसलिए क्या हमारा कथन डी हमारा गलत है। तो इस क्वेश्चन में क्या पूछा था कि हमारा जो फोर ऑप्शन थे उनमें से कौन सा कथन, कौन सा ऑप्शन सही नहीं है, मतलब कौन सा ऑप्शन गलत है। तो हमारा ऑप्शन नंबर डी गलत है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। यानी फर्स्ट है हमारा कोशिका की खोज रॉबर्ट हुक ने की थी। सेकंड ल्यूवेन हुक ने बैक्टीरिया की खोज की थी, ठीक है। और थर्ड है हमारा रॉबर्ट ब्राउन ने कोशिका के, के कोशिका में केंद्रक का पता लगाया था। तो इन कथनों में कौन सा सही है, ठीक है, इन फोर ऑप्शन में कौन सा ऑप्शन सही है? ऑप्शन नंबर डी सही है, क्योंकि जो कोशिका की जो डिस्कवर किया था, कोशिका को जो डिस्कवर किया था वो किसने किया था, रॉबर्ट हुक ने किया था। ल्यूवेन हुक ने क्या किया था, बैक्टीरिया की खोज की थी, ठीक है। और जो रॉबर्ट ब्राउन थे उन्होंने पता लगाया था कि कोशिका में केंद्रक भी होता है, इसलिए तीनों सही है। ये रॉबर्ट ब्राउन है।
ठीक है, जिन्होंने क्या किया था, हमारी न्यूक्लियस का पता लगाया था। Show central structure in plant cell, मतलब जो प्लांट सेल होती है उसमें उन्होंने देखा था कि जो उसमें क्या है, एक एक चीज शो कर रही थी, उसमें उन्होंने देखा था उसको, तो उन्होंने फिर उसको क्या नाम दे दिया, एक न्यूक्लियस का नाम दे दिया। Called this structure a nucleus. यह स्ट्रक्चर क्या कहा उन्होंने, इस स्ट्रक्चर को न्यूक्लियस बोल दिया। किसने, रॉबर्ट ब्राउन ने इन eighteen thirty one, thirty, eighteen thirty one में उन्होंने कोशिका में केंद्रक की खोज की थी। ठीक है, यह है ल्यूवेनहुक और ये Robert Brown, sorry Robert Hooke. इन्होंने क्या किया था, इन्होंने कोशिका में केंद्रक की खोज की थी रॉबर्ट ब्राउन ने। ठीक है, और ल्यूवेनहुक ने क्या किया था, इन्होंने बैक्टीरिया की खोज की थी और रॉबर्ट ब्राउन ने कोशिका सॉरी कोशिका की खोज की थी रॉबर्ट ब्राउन ने, और ल्यूवेनहुक ने बैक्टीरिया की खोज की थी और रॉबर्ट ब्राउन ने फिर ये वाले रॉबर्ट ब्राउन ने क्या किया था, न्यूक्लियस का उसमें पता लगाया था। ये ये एक ये आपको पिक्चर दिख रही है, ये एक है माइक्रोस्कोप की, जो पहले पुराने समय में कौन, ल्यूवेनहुक ने इसको यूज किया था। ठीक है, केंद्र सेल का पता लगाने में ल्यूवेनहुक ने इसको यूज किया था। ये माइक्रोस्कोप पहले ऐसा होता था। तो इसकी व्याख्या क्या है, उपरोक्त सभी कथन सही है, हमारे जो सारे कथन है वो सभी सही हैं, क्योंकि the cell was discovered by Robert Robert Hooke in 1665 में। उन्होंने कब किया था, सेल को जो डिस्कवर किया था वो किसने किया था, रॉबर्ट हुक ने किया था। ठीक है, वो कब किया था उन्होंने, 1665 में किया था। ल्यूवेनहुक डिस्कवर्ड बैक्टीरिया, उन्होंने बैक्टीरिया को डिस्कवर किया था। He was the first to detect living cell independently in pond water with an advanced microscope. उन्होंने सबसे पहले फर्स्ट टाइम उन्होंने क्या किया था, उन्नत सूक्ष्मदर्शी था, जो उनका ये सूक्ष्मदर्शी है, ये उन्नत सूक्ष्मदर्शी उनका है ल्यूवेनहुक का। उन्होंने इस पे इस सूक्ष्मदर्शी से कोशिका का पता लगाया था। कहाँ पे, एक तालाब में, एक स्वतंत्र रूप से, मतलब कि आजाद आजादी पूरी उससे स्वतंत्र तरीके से वो जीवित कोशिकाएं उसके अंदर थी, एक तालाब के पानी के अंदर थी। फिर उन्होंने सूक्ष्म जीवी जैविकी का पिता और जीवाणुजनक का पिता भी कहा जाता है। ठीक है, ल्यूवेनहुक को ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि सूक्ष्म जैविकी और जीवाणु विज्ञान जो है उसका जो फादर है, उसके फादर कौन है, हमारे ल्यूवेनहुक। ठीक है, ल्यूवेनहुक है, उन्होंने सूक्ष्म जैविकी का और जीवाणु विज्ञान का अध्ययन किया था। रॉबर्ट ब्राउन ने 1831 में कोशिका में केंद्रक का पता लगाया था। 1831 में रॉबर्ट ब्राउन ने काय का कोशिका का पता लगाया था।
क्वेश्चन नंबर सेवन है, which of the following perform the function of managing the transport of molecule in cells. ठीक है, जो कोशिकाओं में अणु होते हैं उनका यातायात प्रबंधन का कार्य जो होता है वो निम्नलिखित में से किससे द्वारा संपादित किया जाता है? तो इनमें से राइबोसोम के द्वारा किया जाता है, रिक्तिकाएं जो होती हैं उनके द्वारा किया जाता है, फिर गोल्जी बॉडी के द्वारा किया जाता है, फिर माइटोकॉन्ड्रिया के द्वारा किया जाता है। तो इसका जो कार्य होता है वो गोल्जी काय के द्वारा किया जाता है, मतलब गोल्जी बॉडी के द्वारा किया जाता है। देखिए कैसे कोशिकाओं में जो अणु होते हैं उनका यातायात का प्रबंधन एक कार्य गोल्जी काय द्वारा किया जाता है, पूरा किया जाता है, क्योंकि ये गोल्जी काय रक्त कोशिकाओं को छोड़कर सभी यूकैरियोटिक कोशिकाओं में जो उसकी सारी यूकैरियोटिक सेल्स होती हैं उनमें गुच्छे के रूप में पाए जाते हैं। ठीक है, उनमें क्या करते हैं, गुच्छे के रूप में पाए जाते हैं। तो यह कोशिका एक लाइसोसोम का निर्माण करती है, जहाँ पे गोल्जी काय रक्त कोशिकाओं को छोड़कर जो ब्लड सेल्स होती है उनको छोड़कर वो एक यूकैरियोटिक कोशिकाओं में बहुत सारी गुच्छे के रूप में पाई जाती है। और फिर ये क्या करती है, एक कोशिका का कोशिका भित्ति एवं लाइसोसोम का निर्माण कर देती है। ये है लाइसोसोम्स। ठीक है, ये गुच्छे बहुत सारी पाई जाती हैं गोल्जी बॉडी में। ठीक है, तो इसके अंदर ही क्या करती हैं, अलग इनसे अलग अलग हो जाती है, फिर क्या करती है कि लाइसोसोम का ये निर्माण कर देती है। क्वेश्चन नंबर एट है, पेशीय ऊतक के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन असत्य है? ठीक है, कौन सा कथन असत्य है? Which of the which one of the following statements is false with respect to muscular tissue. इसमें जो पेशी ऊतक होते हैं उनके संदर्भ में जो कथन असत्य है वो हमें देखना है। फर्स्ट है, this tissue is responsible for movement in animal, यानी कि जो ऊतक प्राणी होते हैं उनमें गति के लिए उत्तरदायी होता है। पेशीय ऊतक ऊतक प्राणी में गति के लिए उत्तरदायी होता है। Heart is made up of muscular tissue, जो हृदय होता है वो पेशी ऊतक से हो, हुआ होता है। The rectum and bladder are composed of non striated muscular tissue, जो इसके मस्कुलर टिश्यू होते हैं मलाशय एवं मूत्राशय में अरेखित पेशी ऊतक से बने होते हैं। Blood vessels are made up of lined muscular tissue, जो रक्त वाहिनी होती है, ब्लड वेसल्स होती हैं, वो काय से, पेशी ऊतक से बनी होती हैं। इनमें से हमें राइट देखना है, तो ये हमारा डी, सॉरी राइट नहीं रॉन्ग, डी है। रक्त वाहिनियाँ जो होती हैं वो रेखित पेशी ऊतक से बनी हुई नहीं होती। ठीक है, ये तीनों हमारे राइट हैं और ये हमारा ऑप्शन नंबर डी जो है वो हमारा असत्य है।
देखिए व्याख्या में क्यों, क्योंकि जो प्राणियों में गति पेशी ऊतक होते हैं, वो जो गति होती है प्राणियों में वो पेशी ऊतक के कारण होती है, ठीक है। The that movement in animals due to the muscular tissue, ये जो गति होती है उसमें कायम किसके द्वारा होती है, पेशी ऊतक के कारण होती है। ये पेशी ऊतक जो होते हैं वो गमन करते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा कार्यों में भी संबंधित होते हैं, जो हमारे कार्य होते हैं उनमें भी संबंधित होते हैं, उन कार्यों के करने के लिए हमारी हेल्प करते हैं, जैसे सांस लेना, परिवहन, जनन, उत्सर्जन, इस तरीके के कार्यों में हमारे आ, मदद करते हैं। रिप्रोडक्शन में, एक्सक्रेशन में एंड ट्रांसपोर्टेशन में, ब्रीदिंग में, ये सब में क्या करते हैं, हमारी मदद करते हैं। और जो पेशीय ऊतक होता है वो तीन प्रकार के होते हैं, रेखित पेशीय ऊतक, अरेखित पेशी ऊतक और हृदय पेशी को पेशी ऊतक। तो तीनों ऑप्शन हमारे राइट थे। तो रेखित पेशी ऊतक जो होते हैं वो कौन से होते हैं, ये ऊतक शरीर के भागों, उन भागों में पाए जाते हैं जहाँ इच्छा अनुसार गति करते हैं। जो हमारे पार्ट, बॉडी पार्ट ऐसे होते हैं जो हमारी इच्छा से गति करते हैं, हम सोच, ठीक है, तो वो क्या होते हैं, हमारे रेखित पेशी ऊतक होते हैं, उनमें रेखित पेशी ऊतक होते हैं, जिससे हाथ है, पैर और गर्दन, हम इनको जब चलाएंगे जब हमारी इच्छा होगी, ठीक है, for example hand, feet and neck. और जो नॉन स्ट्रेट होते हैं मस्कल, वो क्या होते हैं, is found in the walls of those part of the body, जो हमारी बॉडी के वे पार्ट होते हैं जो uh, शरीर के उन अंगों में पाए जाते हैं जो अनैच्छिक रूप से गति करते हैं, जो हमारी इच्छा के अनुसार नहीं चलते। तो वे कौन से होते हैं, रक्त वाहिनियाँ होती हैं, ठीक है, ब्लेडर, रेक्टम, ब्लड वेसल्स और एलिमेंट्री कैनल, ये सब क्या होते हैं, हमारी इच्छा के अनुसार ही गति नहीं करती, ये हमेशा अपनी उस अपनी इच्छा से ही गति करती है, हमारी इच्छा के अनुसार ही गति नहीं करती। हृदय पेशियाँ होती हैं, केवल हृदय की दीवारों में पाई जाती है, जो हमारे हृदय है उसमें पाई जाती है। लेकिन ये जो पेशियाँ होती हैं इनमें संकुचन और शिथिलन से हृदय का संकुचन और शिथिलन होता है। इन पेशियों के द्वारा ही हृदय का संकुचन और शिथिलन होता है, मतलब कि हृदय का सुकड़ना या फिर फैलना इन पेशियों से ही होता है। कौन सी पेशियों से? हृदय पेशियों से होता है। ये हमारी क्रेडिक मसल्स, ठीक है, skeletal muscle cells, smooth muscle cells, ठीक है। तो ये सारी हृदय वाली जो होती है वो इस टाइप की होती है दिखाई, इनकी स्ट्रक्चर ऐसी होती है। और जो ये मस्कुलर होती है, स्केलेटल वाली होती है, वो ऐसी होती है। और जो हमारे अंदर वाली होती है स्मूथ मस्कुलर टिश्यू होती है, वो इस तरीके से हमें दिखाई देती है। तो हृदय वाली जो हमारी होती है वो क्या करती है, संकुचन और शिथिलन करती है। जब हमारा हृदय पंप करता है तो ये ये हमारा हृदय ये जब पंप करता है तो फैलना और इसका संकुचन करना और शिथिलन करना किसके द्वारा होता है, हृदय पेशियों के द्वारा होता है।
क्वेश्चन नंबर नाइन, तंत्रिका ऊतक कोशिका के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में कौन सा असत्य है? मतलब हमें क्या देखना है कि कौन सा सही नहीं है। तो ऑप्शन नंबर ए है शरीर के समस्त अंगों एवं कार्यों में सामंजस्य स्थापित करता है। जो तंत्रिका ऊतक है वो शरीर के सामंजस्य, शरीर के अंगों में क्या करता है, उनके कार्यों में सामंजस्य स्थापित करता है। और सेकंड है nervous cell is the smallest cell in the body. तंत्रिका तंत्र जो होता है, सॉरी तंत्रिका कोशिका जो होती है वो शरीर की सबसे छोटी कोशिका होती है, ठीक है। और सी है शरीर में सर्वाधिक, सबसे ज्यादा शरीर में तंत्रिका कोशिकाएं मस्तिष्क में पाई जाती हैं। और डी है तंत्रिका ऊतक का निर्माण भ्रूण की एक्टोडर्म द्वारा होता है। तो इसमें हमें देखना है कि कौन सा कथन असत्य है। तो किस, आ, हमारा option number B, nervous cell is the smallest cell in the body. Nervous cell जो होती है हमारे शरीर की सबसे बड़ी सेल होती है, ठीक है, बिग सेल होती है वो, स्मॉलेस्ट सेल नहीं होती। तो हमें क्या देखना था कि असत्य देखना था। अब देखते हैं इसका, इसकी व्याख्या। आ, कथन बी हमारा गलत है क्योंकि तंत्रिका कोशिका जो है वह शरीर की सबसे लंबी कोशिका होती है। तंत्रिका कोशिका को न्यूरॉन भी कहा जाता है, ठीक है। A nervous cell is called neuron, इसको हम क्या बोलते हैं, न्यूरॉन बोलते हैं। और ये जो हमारी तंत्रिका कोशिका होती है, ये नर्वस सेल जो होती है हमारी लॉन्गेस्ट सेल होती है। ये है ये तंत्रिका कोशिका, इसमें न्यूक्लियस भी होता है, न्यूक्लियोलस भी होता है, मतलब कि ये तो कोई सी भी सेल हो, एनी सेल्स, जो भी कोई भी सेल होगी उसमें क्या होगा, न्यूक्लियस तो जरूर होता है, ठीक है। तो हमारी जो तंत्रिका कोशिका है ये, ये सबसे हमारे शरीर की सबसे लंबी सेल होती है, सबसे लंबी कोशिका होती है, छोटी सेल ही नहीं होती। क्वेश्चन नंबर टेन है, संयोजी ऊतक जो होते हैं उनके निम्नलिखित, उनमें उनके संदर्भ में हमें क्या करना है, ये, ये जो युग्म है ऊतक जो होते हैं और कांडरा स्नायु जो होते हैं वो क्या क्या करते हैं, इनके संदर्भ में हमें बताना है। तो ऊतक जो होता है वो संयोजी अंग है, ठीक है, और कांडरा जो टेंडन्स होता है वो पेशी से पेशी, पेशी को अस्थि से बनाते हैं, और स्नायु जो होते हैं, सॉरी बनाते नहीं जोड़ते हैं, और स्नायु जो होते हैं लिगामेंट्स वो अस्थि को अस्थि से जोड़ते हैं। तो इनमें क्या करना है हमें, कौन सा कथन सत्य है, सत्य बताना है, ठीक है। तो हमारे एक और दो दोनों कथन हमारे सत्य हैं, मतलब कि option number C, both first and second. ये जो टेंडन्स होते हैं वो फ्रॉम बोन टू मस्कल, मतलब पेशी को अस्थि से जोड़ते हैं, ये भी सही है। और जो स्ना, स्नायु होते हैं वो क्या करते हैं, अस्थि को अस्थि से जोड़ते हैं, ये भी हमारा सही है। तो इसकी व्याख्या देखिए कि जो संयोजी ऊतक होते हैं वो शरीर में विभिन्न अंगों का, विभिन्न अंगों और ऊतकों का, इन दोनों को जोड़ने का काम करते हैं, ठीक है। जो संयोजी ऊतक होते हैं वो हमारे अंगों को और ऊतकों को जोड़ने का काम करते हैं। अच्छा, क्या होता है कि हमारी जो सेल है, ये सेल, ये इससे क्या होता है, टिश्यू बनते हैं, ठीक है, टिश्यू बहुत सारी सेल हैं, ठीक है। इन सेल को, इन ये सेल मिलकर हमारा टिश्यू बनाती हैं और ये टिश्यू मिलकर मिलकर हमारा क्या बनाते हैं, एक मतलब ऑर्गन बनाते हैं। और ये बहुत सारे ऑर्गन हमारे जो होते हैं, ये हमारे ऑर्गन क्या है, अंग क्या है, हाथ होता है, फिंगर होती है, लेग होती है, इस, इससे ये सब मिलकर क्या बनाते हैं, हमारी एक बॉडी बनाते हैं, ठीक है। तो ये क्या होता है कि जो हमारे अंग हैं वो अंगों और ऊतकों को जोड़ने का कार्य करता है कौन, संयोजी ऊतक। जो हमारे शरीर को बनाने का काम करता है वो संयोजी ऊतक होता है, जो अंगों और ऊतकों को जोड़ने का काम करता है। और कांड्रा जो होता है, टेंडन्स जो होता है वो क्या करता है, मतलब कि टेंडन्स जो होता है वो पेशी को अस्थि से जोड़ता है। और स्नायु क्या होता है, लिगामेंट्स क्या होता है, वो अस्थि को अस्थि से जोड़ता है। ये है कि टेंडन्स जो है वो पेशी को अस्थि से जोड़ता है। ये टेंडन्स है, ये हमारी पेशी है, इसको इसमें अस्थि है, इसको अस्थि से जोड़ रहा है, ठीक है। लेकिन लिगामेंट्स क्या होता है, ये लिगामेंट्स क्या होता है, लिगामेंट्स अस्थि को अस्थि से ही जोड़ता है, हमारी अस्थि को अस्थि से ही जोड़ता है। तो हमारा कौन सा ऑप्शन नंबर, ऑप्शन नंबर बी सही है, क्योंकि कांड्रा पेशी को, जो कांड्रा होता है वो पेशी को अस्थि से जोड़ता है और स्नायु जो होता है वो अस्थि को अस्थि से ही जोड़ता है। तो ये टेंडन्स हमारा पेशी को अस्थि से जोड़ता है और लिगामेंट जो होता है वो अस्थि को अस्थि से जोड़ता है। ये लिगामेंट जो होती है वो देखने में इस टाइप की होती है, ठीक है, इस ये ऐसी होती है। और जो टेंडन्स होती है इस टाइप की होती है। तो टेंडन्स ये ये आपको यहाँ पे दिख रही होगी, इसकी खुली हुई स्ट्रक्चर है, ये ऐस इस तरीके की होती है। और जो लिगामेंट्स होती है वो ऐसी होती है। तो लिगामेंट्स जो होती है वो अस्थि को अस्थि से जोड़ती है और टेंडन्स जो होता है वो पेशी को अस्थि से जोड़ने का काम करता है। सो गाइज हमारा सेशन कंप्लीट हो चुका है। अब नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट टॉपिक के साथ मिलते हैं। Thank you.